कोरोना महामारी के खिलाफ जंग लड़ने वाले योद्धाओं को आज भारतीय सेना ने सलामी दी है। सेना ने उन अस्पतालों पर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए हैं जहां कोरोना से संक्रमित मरीजों का इलाज हो रहा है। आपको बता दें कि chief of defence staff general Bipin Rawat ने कहा था कि हम सभी कोरोना योद्धाओं का शुक्रिया अदा करते हैं। डॉक्टर, नर्स, सफाई कर्मी, पुलिसकर्मी, होमगार्ड, डिलीवरी बॉय और मीडिया कर्मी जो सरकार का संदेश जनता तक पहुंचा रहे हैं और लोगों को जागरूक कर रहे हैं। वायुसेना के हेलीकॉप्टर से कोरोना योद्धाओं को सम्मान देने के लिए चेन्नई के राजीव गांधी जनरल अस्पताल पर पुष्प वर्षा की गई, तो वहीं भारतीय वायुसेना के चौपर ने दिल्ली पुलिसकर्मियों का आभार प्रकट करने के लिए पुलिस युद्ध स्मारक पर पुष्प वर्षा की। हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिल्ली, मुंबई, अहमदाबाद, गोवा, लेह और लखनऊ की तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां हेलीकॉप्टर के जरिए कोरोना योद्धाओं पर पुष्प वर्षा कर उनका सम्मान किया गया है। कोरोना संक्रमितों के इलाज में दिन रात जुटे डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मचारियों की हौसला अफजाई के लिए वायुसेना के विमानों ने Jaipur के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल एसएमएस पर पुष्प वर्षा की। इस दृश्य को देखने के लिए एसएमएस अस्पताल के मुख्य द्वार के पास सैकड़ों की संख्या में स्वास्थ्यकर्मी जुटे। एसएमएस अस्पताल में हुई पुष्प वर्षा के दौरान चिकित्सा मंत्री doctor Raghu Sharma, ACS Rohit Kumar Singh, SMS medical college प्राचार्य डॉक्टर सुधीर भंडारी, एसएमएस अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर डीएस मीना आदि मौजूद रहे। वहीं इसके बाद फाइटर एयरक्राफ्ट ने विधानसभा भवन के ऊपर से एरियल सैल्यूट देते हुए उड़ान भरी।